जेहिन दोस्तो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल ग्यांदे होस्ट में और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एर इंडिया एरपोर्ट सर्विसेज लिमिटेड भरती 2022 के बारे में जो की दस्वी पास पर निकाली है और जिसमें की कैंडेट आल इंडिया से अपलाई कर पाएंगे तो आप इस वीडियो को देखते रहे हैं मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ तो चली दोस्तों सुरू करते हैं दोस्तों यहाँ पर भी जो वीडियो में देख पा रहे हुए हमारी official website है जिसका link आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगा जहाँ पर आप इसके eligibility के बारे में संपूर्ण जानकारी sort में जान सकते हैं बट अगर आपको directly notification डाउनलोड करने है तो आपको official notification के उपर क्लिक करना है इसके उपर क्लिक करने के बाद यह notification आ जाएगा जहाँ पर आप जानेंगे कि यह बड़ती AI Airport Services Limited जिसको पहले Air India Air Transport Services Limited के नाम से जानते थे इसमें आपकी काफी सारी post पर यह vacancy निकली है जिसकी deputy terminal manager, duty officer, officer admin, officer finance, junior executive, junior executive इसके अलावा ramp service agent, utility agent, comp, ramp driver, handyman तो आप यहाँ पर देख लीजिए सबसे अधा पद आपके handyman के हैं जिसके लिए 117 पद निकाले गई है अभी हम बात करेंगे कि कौन सी post पर क्या qualification मांगी है apply करने के लिए तो आपको यही पर नीचे की तरफ इस notification में सभी post की qualification की जानकारी दी जा रही है तो मैं आपको सबसे पहले जो आपकी handyman की post है उसी की qualification के बारे में बताता हूँ अब guys मैं आपको बताना चाहूँगा anacademy के बारे में जो की इंडिया का largest learning platform है और anacademy यहाँ पर आपका जो सपना है IS का उसको पूरा करने के लिए काफी सारे courses ले करके आया है अगर आप anacademy को join करके आपकी preparation को करते है तो यहाँ पर आपको काफी सारी best quality के products देखने को मिलेंगे जिसमें कि आप देख सकते कि best in class educator best in class learner rating तो basically यहाँ पर हर चीज में anacademy best है इसके माधियम से आप लोग IS का dream अपना पूरा कर पाएंगे इसमें यहाँ पर मैं आपको बता दू कि unlock 20 offer के चलते आपको flat 20% छूट दी जा रही है पहले क्या होता था कि अगर आप मे अपनी कॉम्बो पर भी तो आपको मेरे code amzad10 का इस्तमाल करना है और तुरंत इसको छूट को ले लेना है साथ ही यहाँ पर आपकी anacademy light prelims and csat की जो batch है 2023 के लिए वो भी यहाँ पर आपकी जो है वो जल्द सुरू होगी और इसके जो courses की fees है उसमें भी काफी कटोती की ग और जो आपका subscription है उसको subscribe कर लीजे अगर कोई सवाल कोई doubt हो तो आप comment के मादिम से पूछ लीजेगा handyman handywoman यानि के इसमें male female दोनों apply कर पाएंगे तो यहाँ पर दोस्तो apply करने के लिए आप से दस्वी pass की योगयता मांगी है जी हाँ दोस्तो अगर आप दस्वी pass है तो आ समझनी आनी चाहिए भले ही आपको बोलनी नहीं आती हो बट आप समझ लेते हो थोड़ी बहुत तो आप इसमें आराम से apply कर सकते हैं फिर आपको यहाँ पर यह भी बोलाए कि knowledge of local and hindi language जैसे की ability to understand and speak is desirable यानि कि जो local language है वो आपको लिखनी पटनी बोलनी आनी चाहिए basically hindi language है तो hindi language आपको अच्छे से आनी चाहिए और maybe आपको आती ही होगी क्योंकि आप इंडिया से है तो hindi तो mostly जो इंडिया के लोग है उनको आती ही है तो यह आपके सामने कोई ऐसी problem create नहीं करेगी इस पर आपको जो salary दी जाएगी वो 14,610 रुपे दी जाएगी age limit आपकी य HD candidate को 5 साल की और OVC को 3 साल की छूट मिलती है जिसको मिला करके यह age limit यहाँ पर रखे गई है फिर दोस्तों यहाँ पर जो आपकी अन्य पोस्ट है उसके eligibility के बारे में भी आप यहाँ पर जान लीजिए कि क्या qualification आपसे मांगी है तो जो आपकी utility as an income ramp driver जिसके लिए मैं आप को बता दू कि कितने पद है तो इसमें आपके 24 पद है इस पर जो आपसे qualification है वो भी आपसे दस्वी पास ही है यानि कि दस्वी पास candidate इस पर apply कर पाएंगे और आपको बोले कि must carry original valid heavy motor vehicle driving lessons at the time of appearing for trade test यानि कि आपके पास heavy motor vehicle driving lessons होना चाहिए और आपको यह लेकर के जाना भी ह जब आपका trade test हो इस पर आपको 16,530 रूपे salary दी जाएगी age limit आपकी same है और qualification आपसे दस्वी ही मांगी है फिर दोस्तों यहाँ पर जो आपकी जिसमें 39 post है यह आपकी senior customer agent की तो इसमें आपसे क्या qualification मांगी है वो भी आप यहाँ पर देख लीजे मैं आपको यही पर दिख आपके पास diploma हो IATA का या फिर UFTA का basically इन में से कोई आपके पास diploma होना चाहिए अगर यह वाली qualification नहीं है तो second विकल्प आपको दिया कि graduate आपने की हो 10 plus 2 plus 3 pattern में और आपके पास एक साल का experience हो in the any of the area or combination there of fares, reservations, ticketing, computerized, passenger check-in, cargo handling इन में से किसी भी department में आपके पास एक साल का experience ह और आप graduate हो आप इस पर apply कर पाएंगे और इस पर salary आपको 19,350 रुपे दी जाएगी age limit आपके यहाँ पर same रखे गई है फिर जो आपकी senior customer agent की post है इस पर apply करने के लिए graduate की हो गया था और आपके पास 5 साल का experience इन में से किसी भी department में होना चाहिए salary आपको 20,750 रुपे दी ज जानकारी अभी आपके मन में एक सवाल यह होगा कि यह भरती permanent है या फिर नहीं है तो मैं आपको बता दू कि यह भरती permanent नहीं है बट government है वो भी आपकी semi government आप इसको कहेंगे और यह आपकी contract base पर है आपको बोले कि fixed term contract basis यानि कि contract base पर है अगर आपका काम इनको अच्छा ल बात करेंगे आपकी application fees के बारे में तो application fees यहाँ पर आपसे कितनी ली जाएगी वो आप यहाँ पर जान लीजे पिसिकली अगर बात करें application fees की तो इसमें apply करने के लिए 500 रुपए application fees रखी गई है जो कि आपको demand draft के माधियम से जमा करनी है और demand draft आपको air India airport services limited के favor में करना हो और जो CST category candidate है और ex-service man है इनके लिए कोई भी fees नहीं है यह फिर में आविदन कर सकते हैं फिर दोस्तों यहाँ पर आपका जो selection किया जाएगा selection आपका screening, personal interview, trade test, driving test, physical endurance test के द्वारा किया जाएगा यानि कि इसमें कोई आपका exam नहीं है आपकी screening होगी documents की जो आपने form बेजे उनकी फिर आपका personal interview होगा, इसके बार trade test होगा, driving test होगा, जिस post पर driving test applicable है उसी पर होगा, सभी post पर नहीं होगा, फिर आपका physical endurance test होगा, जहाँ पर आपकी जो physicality है वो देखे जाएगी, कोई इसमें यह limit नहीं रखिया कि आप से कोई दोड़ करा करके देखे जाएगी, ब application form का performa यहीं पर दिया है, अगर आप चाहते कि form flap कैसे करना है, इसके बारे में मैं आपके लिए कलग से वीडियो बनाओ, तो आपको मुझे comment करके बताना है, फिर मैं आपके लिए जल्दी वीडियो बनाओगा, जिसको watch करके आप इस form को बिना किसी mistake के भर पाएंगे, तो